सत्यलोक की सुंदरता लेकर प्यारा आया। श्री राम ने कई लोगों को नींद से जगाया। राम रोशनी जगा, राम रोशनी जगा, राम रोशनी जगा, राम रोशनी जगा। हे राम, हे राम, हे राम, हे राम, राम रोशनी जगा, राम रोशनी जगा, राम रोशनी जगा, राम रोशनी जगा।
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। सत्यमेव जयते, आखिर में जय सत्य की ही होती है। बेशक सत्य की राह में चलने वाले व्यक्ति को बहुत भारी तकलीफों और मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। कहते हैं कि सत्य की राह पर चलना है कांटों की राह पर चलना, पर अंत में जीत सत्य की ही होती है। Ultimate victory belongs to truth. हम सब सत्संगियों का यह कर्तव्य है कि हम अपने दैनिक जीवन में सत्य की साक्षी दें। शास्त्रों में कहा गया है कि धर्म रूपी बैल चार टांगों पर खड़ा है। अब वक्त के साथ धर्म की तीन टांगें तो टूट चुकी हैं, अब वह केवल एक टांग पर खड़ा है और वह है सत्य। अब यह हम पर निर्भर करता है कि हम धर्म की सत्य रूपी चौथी टांग को भी तोड़ते हैं या फिर उसे कायम रखते हैं। हम सत्संगियों का यह कर्तव्य बनता है कि हम अपने जीवन में अधिक से अधिक सत्य की साक्षी दें। सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। जाके हृदय सांच है ताके हृदय आप।
सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। जाके हृदय साच है ताके हृदय आप, ताके हृदय आप। साच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। साच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। जाके हृदय साच है ताके हृदय आप, ताके हृदय आप।
मेरे प्रियजनों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि लंका में श्री राम और रावण के बीच कितना भीषण युद्ध हुआ था। रावण जिसके बारे में कहते थे the king of three worlds, वह तीनों लोकों का राजा था। तीनों लोकों को रावण ने अपनी शक्ति द्वारा जीत लिया था। रावण बहुत ही शक्तिशाली था, पर उसके जीवन में सत्य और पवित्रता के लिए श्रद्धा नहीं थी। रावण कई सिद्धियों का मालिक था। रावण ने छल द्वारा श्री राम की धर्मपत्नी सीता का हरण कर अपने महल में कैद कर दिया। श्री राम को जब इस बात का पता चला तो श्री राम ने कहा, मैं सीता को रावण की कैद से अवश्य मुक्त करूंगा। फिर उन्होंने वानरों की विशाल सेना से लंका पर चढ़ाई कर दी। गुरुदेव sadhu vaswani जी कहते थे कि बंदर और वानर में बहुत अंतर होता है। ये बंदर वानर नहीं हैं, वानर प्रिमिटिव पीपल थे जो कि जंगलों में रहते थे। यदि आप आदिवासियों के चेहरे की ओर गौ-, गौर से देखेंगे तो उनमें आपको वानरों की छवि नजर आएगी। और ठीक वैसे ही अगर आप वानरों के चेहरे को गौर से देखेंगे तो उनमें आपको आदिवासी मानव की झलक देखेगी।
श्री राम वानरों की विशाल सेना लेकर रावण की सोने की लंका पर चढ़ाई करते हैं। रावण अपने महल की बालकनी से खड़ा होकर कहता है, जरा मैं भी तो देखूं कि किसकी इतनी हिम्मत है जो मुझसे युद्ध करने आया है। मैं रावण, तीनों लोकों का राजा, मैंने अपने बल, अपनी शक्ति द्वारा तीनों लोकों को जीत लिया है और ये राम मुझसे युद्ध करने आया है। क्या उसे मेरी शक्ति का आभास नहीं है? क्या उसे नहीं मालूम कि मैं कितना शक्तिशाली हूं? उसमें मुझसे युद्ध करने की बात सोची भी कैसे? रावण अपनी बालकनी से देखता है कि एक दुबले पतले शरीर वाला व्यक्ति, जिसके शरीर पर ठीक से वस्त्र भी नहीं है, जिसने अपने शरीर को पैरों की शाल से ढका हुआ है, वह मुझसे युद्ध करने आया है। रावण अपने महल की बालकनी में खड़ा होकर श्री राम से कहता है, राम, तुम मुझसे युद्ध कैसे कर सकते हो? मैं जब तुम्हें देखता हूं तो मुझे तुम पर बहुत तरस आता है। तुम अभी इसी समय वापस लौट जाओ। श्री राम बहुत ही कम बोलते थे। Shri Ram believed in action. एक कहावत है कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, और जो बरसते हैं वे गरजते नहीं। श्री राम गरजते नहीं। श्री राम रावण की ललकार का जवाब मौन से देते हैं। फिर दोनों के बीच महायुद्ध होता है। युद्ध में गई कई बार ऐसा लग रहा था मानो श्री राम इस युद्ध में हार रहे हैं, किंतु फिर धीरे धीरे श्री राम रावण के एक एक योद्धा को मारते चले जाते हैं। युद्ध के अंतिम चरण में रावण के कई योद्धाओं को मार गिराते हैं। विशेषकर इंद्रजीत, जिसके बारे में कहते थे कि उसने देवताओं पर विजय पाली थी। रावण के भाई कुंभकर्ण, जिसका शरीर इतना विशाल था कि सत्संग हॉल में तो वह समा ही नहीं पाए। कुंभकर्ण के विशाल शरीर को देखने से कई लोग डर जाते थे। जब ऐसा व्यक्ति युद्ध करे तो आप स्वयं अनुमान लगा सकते हैं कि उसका सामना करने वाले का क्या हो सकता है। पर श्री राम उसे भी मार गिराते हैं। अब सिर्फ अकेला रावण बच जाता है और वह कहता है, मैं अकेला ही राम से लड़ूंगा। अब वह तैयार होकर राम का सामना करने आता है। इस पर रावण की धर्मपत्नी रानी मंदोदरी रावण को बहुत समझाती है। वह उससे कहती है, प्राणनाथ, अभी भी देर नहीं हुई है, आप श्री राम को उनकी धर्मपत्नी सीता लौटा दें। श्री राम दयालु हैं, कृपालु हैं, वे आपको क्षमा कर देंगे। श्री राम कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, ये तो स्वयं प्रभु है। आप भगवान से युद्ध करना चाहते हैं, क्या आप उनसे जीत सकेंगे? मंदोदरी रावण को बहुत समझाती है, पर रावण अपने ही जिद पर अड़ा रहता है। उसे अपनी शक्ति पर बहुत गरूर था। वह मंदोदरी से कहता है, महारानी, मैं एक वीर योद्धा हूं, तुम मुझसे ऐसी बातें मत करो। मैं अपनी हार नहीं मानने वाला। युद्ध में चाहे मेरे प्राण भी चले जाएं, पर मैं युद्ध जरूर जरूर लड़ूंगा। I will never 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 give up. Ravan कहता है कि अगर इस युद्ध में मैं मारा भी गया तो मैं सीधे वैकुंठ में जाऊंगा। तुम मुझे लड़ने से मना मत करो। रणभूमि से पीछे हटना वीरों का काम नहीं, कायरों का काम होता है। वीर योद्धा एक बार युद्ध के लिए निकलता है तो फिर वह अपने पैर पीछे नहीं हटाता। वीर युद्ध में बहादुरी से, वीरता से शत्रु का सामना करता है, वह शत्रु को पीठ नहीं दिखाता। मेरे प्यारे भाई और बहनों, फिर रावण और श्री राम के बीच युद्ध होता है। इससे पहले भी श्री राम रावण को पराजित कर चुके थे। जब रावण का सारथी रणभूमि से उसे मूर्छित अवस्था में वापस महल में ले गया था, तो उस समय मूर्छा खुलने पर रावण ने अपने सारथी से कहा, तुम मुझे रणभूमि से यहाँ क्यों लेकर आए?
इस पर सारथी ने कहा, महाराज, आपके प्राणों की रक्षा करना मेरा कर्तव्य था। अब रावण फिर से श्री राम से युद्ध करने के लिए रणभूमि में आता है। श्री राम उसे दूर से ही देख लेते हैं, किंतु इस बार श्री राम उसे बड़े ही गौर से देखते हैं और देखकर परेशान हो जाते हैं। श्री राम तुरंत लक्ष्मण, विभीषण और सुग्रीव को अपने पास बुलाते हैं और उसे कहते हैं कि देखो, सामने रावण के रथ के आगे आगे दुर्गा माता स्वयं उसकी रक्षा करने के लिए आ रही है। वह कहते हैं, इसका अर्थ है माँ दुर्गा रावण के पक्ष में है। अगर माँ दुर्गा रावण के पक्ष में है तो फिर उसका हम कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। हम चाह कर भी यह युद्ध नहीं जीत सकते। मेरे प्रियजनों, कई बार ऐसे हालात पैदा हो जाती हैं कि हम कहते हैं, यह हमारे साथ क्या हो गया, इतनी सारी मुसीबतें, इतने कष्ट, इतनी तकलीफें मुझ पर ही क्यों? क्या संसार में मैं अकेला ही बचा था जिसे दुनिया भर की मुसीबतें झेलनी पड़े? क्या संसार में कोई और नहीं, यह मेरे साथ ही क्यों हुआ? रामायण हमें बताती है कि हम क्या चीज़ हैं। हम तो साधारण लोग हैं, पर मुसीबतों ने तो ऋषियों, मुनियों, तपस्वियों, राजाओं को भी नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि जब प्रभु स्वयं मानव बनकर धर्म की रक्षा हेतु धरती पर आए तो यही कष्ट उन्हें भी झेलने पड़े। हमें अपना दुख पहाड़ सा लगता है, किंतु जरा विचार करो श्री कृष्ण के जीवन का, तो उनके कष्टों के सामने आपको अपने सारे कष्ट, सारे दुख तुच्छ नजर आएंगे। श्री कृष्ण का जन्म एक जेल में हुआ। थोड़े बड़े हुए कि पूतना जहर पिलाने चली आई। मामा कंस ने तो उन्हें मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी, और भी न जाने कितने कष्ट श्री कृष्ण को अपने जीवन में सहने पड़े। उनके कष्टों और दुखों के सामने हमारा दुख क्या है। हाँ, तो जब श्री राम माँ दुर्गा को रावण के साथ देखते हैं तो वे रो पड़ते हैं। वे कहते हैं, अब ना जाने हमारा क्या हाल होगा। यह बात तो तय है कि जिसके साथ माता स्वयं है, जीत उसकी होगी।
श्री राम को दुखी देखकर सब परेशान हो जाते हैं। इतने में आकाशवाणी होती है कि राम, तुम दुखी मत हो, तुम हिम्मत मत हारो, तुम भी माँ दुर्गा की पूजा करो। श्री राम और लक्ष्मण रोज की तरह प्रभात के समय उठकर समुद्र में जाकर स्नान आदि करके स्वयं अपने हाथों से माँ दुर्गा की प्रतिमा बनाते हैं, उनकी स्तुति करते हैं। सर्वेश्वरी जगदेश्वरी हे मातृ रूपी महेश्वरी।
सर्वेश्वरी जगदीश्वरी, सर्वेश्वरी जगदीश्वरी, हे मातृरूपि महेश्वरी, हे मातृरूपि महेश्वरी। ममतामयी करुणामयी, ममतामयी करुणामयी, हे मातृरूपि महेश्वरी। जगजीवनी संजीवनी प्रतिपाल भुवन हृदयेश्वरी, जगजीवनी संजीवनी प्रतिपाल भुवन हृदयेश्वरी, हे मातृरूपि महेश्वरी। ममतामयी करुणामयी, ममतामयी करुणामयी, हे मातृरूपि महेश्वरी, हे मातृरूपि महेश्वरी।
हे मातृरूपी महेश्वरी।
मेरे प्रियजनों, पूजा पाठ करते हैं। तीन दिनों तक दोनों भाई माँ दुर्गा की पूजा अर्चना करते हैं। मंत्रों के उच्चारण और स्वाहा स्वाहा की ध्वनि से सारा वातावरण गूंज उठता है। माँ दुर्गा दोनों भाइयों की पूजा से प्रसन्न होती है और वे सूक्ष्म रूप में उन दोनों भाइयों के पास आती हैं, पर वह उन्हें दर्शन नहीं देती। श्री राम समझते हैं कि जरूर उनकी पूजा में कुछ कमी रह गई है। She was not there in a visible form, but she was in an invisible form. अब श्री राम फिर से परेशान हो जाते हैं। उन्हें समझ में नहीं आता कि वे क्या करें कि माँ दुर्गा उनके पास चली आए। इस पर विभीषण श्री राम से कहता है, प्रभु आपने माँ दुर्गा की लगातार तीन दिनों तक पूजा अर्चना की, मंत्रों का उच्चारण भी किया और कई वस्तुएं भेंट भी चढ़ाई, पर माँ दुर्गा तो केवल एक ही भेंट स्वीकार करती है। There is only one offering that is acceptable to Durga Devi. इस पर श्री राम पूछते हैं, वह कौन सी भेंट है? विभीषण कहते हैं, माँ दुर्गा की विधि से पूजा करके उन्हें एक सौ आठ नीले कमल भेंट चढ़ाएं। श्री राम कहते हैं, नीले रंग के कमल के फूल मिलना तो बहुत मुश्किल है, और वह भी एक सौ आठ नील कमल। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप लोगों ने पिंक, वाइट, एम्बर कलर, सफेद, गुलाबी व हल्के पीले रंग के कमल के फूल देखे होंगे, पर नीले रंग का कमल बहुत ही कम मिलता है। मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी ने भी कभी नीले रंग का कमल देखा होगा। आगे श्री राम विभीषण से पूछते हैं कि ये नीले रंग के कमल कहाँ पर मिलेंगे? मैं यहाँ समुद्र के किनारे वानरों की सेना के बीच बैठा हूँ और समुद्र में तो ये फूल नहीं खिलते, फिर मैं ये फूल कहाँ से लाऊंगा? माँ दुर्गा को कैसे भेंट चढ़ाऊंगा? इतने में hanuman आते हैं और हाथ जोड़कर श्री राम के चरणों में वंदन करते हुए कहते हैं, स्वामी मैं किस लिए हूँ? आप मुझे केवल इतना बता इतना बता दें कि ये नीले रंग के कमल के फूल कहाँ मिलेंगे, तो मैं तुरंत ही वहां जाकर ये फूल तोड़कर आपके लिए ले आऊं।
तब विभीषण कहता है, पृथ्वी पर एक सरोवर है जिसका नाम देवी सरोवर है, देवी लेक। उसी सरोवर में नीले रंग के कमल के फूल खिलते हैं। hanuman को तो बस उस स्थान का पता चाहिए था। वे जय श्री राम का नारा लगाकर उड़ जाते हैं। कहते हैं कि इस विज्ञान के युग में कंकॉर्ड सबसे तेज गति से उड़ने वाला विमान है, जिसकी बराबरी कोई अन्य विमान नहीं कर सकता। यदि लंदन से यह विमान रवाना, रवाना हो तो तीन घंटों में वह आपको अमेरिका पहुंचा देगा। एक बार मुझे इस विमान में सफर करना पड़ा। जिस विमान से मैं लंदन से न्यूयॉर्क जाने वाला था, किसी कारणवश वह विमान उड़ान नहीं भर सका और उसी दिन मेरा न्यूयॉर्क पहुंचना ज़रूरी था, इसलिए मुझे कंकॉर्ड में सफ़र करना पड़ा। इस तेज़ गति के विमान में चार हज़ार माइल का सफ़र तीन घंटों में तय हो गया। मैं निश्चित समय पर न्यूयॉर्क पहुंच गया, किंतु hanuman तो उस तेज गति के विमान से भी कई गुना अधिक गति से देवी सरोवर पर पहुंच गए। नीले रंग के कमल के फूलों से सरोवर की शोभा बस देखते ही बनती थी। hanuman एक एक करके वे कमल के फूल तोड़ने लगते हैं। इस तरह उन्होंने सरोवर में उगे हुए सभी फूलों को तोड़ लिया। मेरे प्रियजनों, देखिए कुदरत का करिश्मा। श्री राम को मां दुर्गा की पूजा के लिए एक सौ आठ कमल के फूल चाहिए थे और आज उस सरोवर में कुल एक सौ आठ ही फूल खिले थे। hanuman वे सब के सब तोड़कर जय श्री राम का नारा लगाते हुए उड़ते हैं, श्री राम के पास आ पहुंचते हैं। वे श्री राम को एक सौ आठ नील कमल गिन कर देते हैं। hanuman कहते हैं, हे भगवान, ऐसा क्या है जो मैं आपके लिए नहीं कर सकता? आगे क्या होता है उसकी चर्चा कल करेंगे। ओम शांति शांति शांति।